सुप्रभातम बच्चों, आज हम कक्षा पंचमी का तीसरा पाठ पढ़ेंगे, जिसका नाम है भग्नः पृष्ठ घटः, आटे के घड़े का टूटना। इस पाठ में एक ऐसे व्यक्ति की कहानी है जो भिक्षा के द्वारा अपना जीवन यापन करता है और एक स्वप्न देखता है कि वह आगे चलकर एक धनवान व्यक्ति बन जाएगा। लेकिन आटे के घड़े के टूटने के साथ ही उसका स्वप्न भी टूट जाता है। अब हम इस पाठ को पढ़ेंगे, सभी ध्यान दें। एकम नगरम आसीत। एकम यानी एक, नगरम यानी शहर, आसीत यानी था। एक शहर था। नगरम को नगर भी बोल सकते हैं और शहर भी बोल सकते हैं। तत्र एकः दरिद्रः वसति स्म। तत्र यानी वहाँ, एकः एक, दरिद्रः गरीब, वसति स्म रहता था। वहाँ एक गरीब व्यक्ति रहता था, यानी उस नगर में एक गरीब व्यक्ति रहता था। स भिक्षाटनेन, स यानी वह, वह उस गरीब व्यक्ति के लिए आया जो भिक्षा लेता था, भिक्षा लेता था और भिक्षाटनेन यानी भिक्षा से, तो अर्थ हुआ स भिक्षाटनेन वह भिक्षा से जीवन यापनम करोति स्म। जीवन यापनम यानी जीवन बिताता था, करोति यानी करना या बिताना, जीवन यापनम करोति स्म जीवन यापन करता था। स भिक्षाटनेन जीवन यापनम करोति स्म, वह भिक्षा से जीवन यापन करता था। एकदा स पिष्टेन पूर्णम, एकदा यानी एक दिन, वह आटे के घड़े को पूर्ण रूप से एकम घटम प्राप्तवान, एक घड़ा प्राप्त किया, यानी एकदा स पिष्टेन एकम घटम प्राप्तवान, अर्थात एक दिन वह आटे से भरे हुए घड़े को प्राप्त करता है, यानी उसने एक आटे से भरे हुए घड़े को प्राप्त किया। यानी जब वह भिक्षा लेके आता उसमें से कुछ आटा उसमें रोज डालता जाता और इस प्रकार एक दिन उसका जो घड़ा है वह पूरी तरह से भर जाता, यानी उसने एक भरे हुए घड़े को प्राप्त कर लिया।
तम घटम सह नागदंते। तम यानी उस या उसको, किसको? घड़े को। स यानी वह, नागदंते यानी खूंटी में, उस घड़े को वह खूंटी में अवलंबितवान यानी लटका देना, अर्थात उस घड़े को वह खूंटी में लटका देता है। एक बार फिर से देखिए, तम घटम स नागदंते अवलंबितवान, उस घड़े को उस व्यक्ति ने खूंटी में लटका दिया। सह तस्य अधः एव, स यानी वह, तस्य यानी उसके, अधः यानी नीचे, एव यानी ही, वह उसके नीचे ही उपविशति स्म। उपविश यानी बैठना, तो स्म लगते ही वह वाक्य जो है भूतकाल का हो जाता है। तो उपविशति यानी बैठ गया था। एक बार फिर से देखिए, स तस्य अधः एव उपविशति स्म, वह उस घड़े के नीचे ही बैठ गया था। तम घटम एव, तम यानी उस, घटम यानी घड़े, एव यानी ही, यानी उस घड़े को ही एक दृष्टया पश्यति स्म। एक यानी एक दृष्टि यानी एक टक, पश्यति देखना और पश्यति स्म यानी देख रहा था। उस घड़े को वह एक टक देख रहा था। उस घड़े के नीचे बैठ गया और उसे एक टक देख रहा था। एक बार फिर से ध्यान से देखिए, एकम नगरमासीत, एक नगर था। तत्र एकः दरिद्रः वसति स्म, वहाँ एक गरीब व्यक्ति रहता था। सः भिक्षाटनेन जीवनयापनं करोति स्म, वह भिक्षा से जीवन चलाता था या बिताता था। एकदा स पिष्टेन पूर्णम् एकं घटं प्राप्तवान्। एक दिन वह आटे के भरे हुए घड़े को प्राप्त करता है, यानी उसने आटे से भरे हुए घड़े को प्राप्त किया। तम घटम सह नागदंते अवलंबितवान, उस घड़े को वह खूंटी में लटका देता है, यानी उसने उस घड़े को, भरे हुए घड़े को खूंटी में लटका दिया। सः तस्य अधः एव उपविशति स्म, वह उस घड़े के नीचे ही बैठ गया। तम घटम एव एक दृष्टया पश्यति स्म, उस घड़े को वह एक दृष्टि से यानी एक टक देख रहा था। यानी यहाँ तक हमने पढ़ा। अब इसके बाद हम आज का गृह कार्य देखेंगे। आज के गृह कार्य में सबसे पहले ऊपर आज की दिनांक लगाएंगे और गृह कार्य क्रमांक लगाएंगे। दिनांक है आपकी ग्यारह सात दो हज़ार बीस और क्रमांक है दस। ठीक है, यानी जो कल हमने शब्दार्थ किए थे उसी के नीचे जो है दिनांक लगा करके आज के शब्दार्थ करने हैं। एक बार उन शब्दार्थों का दोहरान करेंगे। रात्रि काले, रात्रि में यानी रात में, विचारितवान सोचा या विचार किया, देशे देश में, दुर्भिक्षः अकाल, भविष्यति होगा, तर्हि तो, एतस्य यह, सत रूप्यकाणाम, सत यानी सौ, रूप्यकाणाम यानी रुपये, विक्रयणम बेचूंगा, धनेन धन से, अजद्वयम दो बकरियां, अज यानी बकरी, अज द्वयम दो बकरियां, क्रेष्यामि खरीदूंगा, कालांतरे आगे चलकर, अज समूह यानी बकरियों का समूह, अनंतरम बाद में। यह शब्दार्थ आपको आज की दिनांक में अपनी कॉपी में करने हैं। ठीक है, व्यवस्थित रूप से गृह कार्य और दिनांक लगाना और इन शब्दार्थों को जो कल शब्दार्थ किए थे उसी के नीचे करने हैं। ये शब्दार्थ याद भी करिए ताकि कल आगे जब हम पाठ पढ़ेंगे तो उसको आसानी से समझ पाएंगे। ठीक है, यानी इस शब्दार्थ को कॉपी में करना है। जितना पढ़ा है एक बार फिर से सुनिए। एक नगर था, वहाँ एक गरीब व्यक्ति रहता था। वह भिक्षा से अपना जीवन यापन करता था। एक दिन वह आटे के घड़े को भर लेता है, यानी भरा हुआ घड़ा प्राप्त कर लेता है। उस घड़े को वह खूंटी में लटका देता है, उसके नीचे ही बैठ जाता है और उस घड़े को एक टक देखता रहता, यानी वह उसे एक टक देखता रहा। इस पाठ को आपको दो बार या तीन बार पढ़ना है और जो समझ में नहीं आए उन शब्दार्थ को याद करके पुनः इस पाठ को पढ़ना है। इसके साथ ही ये गृह कार्य अपनी कॉपी में करना है। ठीक है, अपना गृह कार्य पूर्ण करना, अधूरा मत रखना।